आप सबका स्वागत है manoj kumar das classes में। आज हम लोग class 10 cbse का real number part 2 लाए हैं, जिसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लाया हूँ जो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। तो अगर चैनल में नए हैं तो जरूर से जरूर शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए चलते हैं। देखिए आज का पहला question, using prime factorization find the HCF and LCM of. ये सब है जिसका हम लोग को एचसीएफ भी निकालना है और एलसीएम निकालना प्राइम फैक्टराइजेशन करके, ठीक है। साथ में इसका वेरिफिकेशन भी करना है, जैसे HCF into LCM equal to product of the given numbers, मतलब HCF into LCM equal to product of the numbers, ठीक है। तो चलिए पहला और दूसरा को मैं बनाता हूँ, बाकी आपके लिए वर्क रहेगा, ठीक है। तो चलिए पहला को बनाता हूँ। देखिए पहला है 36 और 84, तो 36 का एचसीएफ निकालेंगे, उसके पहले फैक्टराइजेशन करेंगे, ठीक है। 36 18 2 9 जा 18, यहाँ पर 3 3 जा 9 और 3 1 जा 3। 84 को 42 21 3 7 जा 21 7 1 जा 7, ठीक है। अब देखिए 36 इक्वल टू क्या है, 2 दो बार है तो हम लोग 2 का पावर 2 लिख देंगे, इंटू 3 दो बार है तो 3 का पावर 2 लिख देंगे, 1 लिख सकते हैं, नहीं भी लिख सकते, ठीक है। यहाँ पर ही 84 है, 2 का पावर 2 3 और 7, ये एक है इसलिए उसका पावर में कुछ नहीं लिखेंगे। तो इसका अगर हम लोग एचसीएफ निकालेंगे तो एचसीएफ क्या हो जाएगा, जो दोनों में कॉमन पावर है वही लेंगे, ठीक है। तो 2 का पावर 2 हो गया यहाँ, इंटू 3 का पावर यहाँ देखिए 1 है, यहाँ 2 है तो 3 लेंगे, यानी कि इसका 2 2 या 4 इंटू 3 12 हो गया इसका एचसीएफ। एलसीएम निकालना है तो एलसीएम दोनों में जो कॉमन है उसको ले लेंगे, मतलब पावर में जो बड़ा है वो लेंगे, 2 का पावर 2 या 3 का पावर 2 लेंगे, ठीक है, 3 का पावर 2, और जो नहीं है दोनों में मौजूद उसको भी लेना है, जैसे 7 है तो 7 को भी ले लेंगे। ये हो गया एलसीएम। 2 2 या 4, 3 3 या 9 इंटू 7 मल्टीप्लाई कर देंगे, 4 9 या 36, 36 को 7 से मल्टीप्लाई कर देते हैं, 252 हो गया इसका एलसीएम। ये हो गया इसका आंसर। साथ में इसको वेरिफिकेशन भी करना था तो वेरिफिकेशन हम लोग करते हैं। वेरिफिकेशन क्या होता है, HCF into LCM equal to product of the numbers, product of the numbers.
एचसीएफ कितना है 12, एलसीएम कितना निकला था 252 और नंबर्स क्या था 36 इंटू 84, 36 इंटू 84। अगर ये दोनों बराबर हो गया तो वेरिफिकेशन हो गया हम लोगों का, तो ये दोनों को मल्टीप्लाई कर लेंगे और इसको दोनों को भी मल्टीप्लाई करते हैं। देखिए मल्टीप्लाई करने के बाद आएगा 3024, ये दोनों को मल्टीप्लाई किए और ये दोनों को भी मल्टीप्लाई करेंगे तो 3024, दोनों तरफ बराबर आ गया, प्रूव्ड हो गया, ठीक है। ये हो गया क्वेश्चन नंबर 1 का 1 जो है कंप्लीट हो गया। चलिए इसका सेकंड जो है क्वेश्चन को बनाते हैं। इसमें देखिए 23 और 31 को फैक्टराइजेशन करेंगे पहले, तो 23 जो है प्राइम नंबर है, ये किसी के टेबल से नहीं कटेगा, तो 23 को 1 हो गया। 31 भी प्राइम नंबर है तो ये भी कटेगा नहीं किसी से, तो 23 इक्वल टू क्या होगा 1 इंटू ट्वेंटी थ्री। देखिए हम लोग जो 1 लिख रहे हैं ना, इसका रीजन यहाँ पर पता चलेगा आपको कि क्यों लिख रहे थे 1 को, तो 1 इंटू थर्टी वन, ठीक है। हालांकि प्राइम नंबर नहीं है 1, ठीक है। एचसीएफ क्या हो जाएगा देखिए, एचसीएफ इक्वल टू मैच तो कर नहीं रहा है 1 के अलावा, तो ये हो गया एचसीएफ 1 और एलसीएम, एलसीएम इक्वल टू हो जाएगा 23 इंटू थर्टी वन, ठीक है। इसको मल्टीप्लाई करेंगे, मल्टीप्लाई करने से आएगा 713, इसका हो गया, ठीक है। अब हम लोगों को वेरिफिकेशन करना, चलिए वेरिफिकेशन यहाँ कर देते हैं हम लोग। Verification HCF into LCM equal to product of the numbers, numbers, ठीक है। एचसीएफ कितना है 1 और एलसीएम कितना है 713 और इसका है नंबर्स है 23 इंटू थर्टी वन, तो इसको मल्टीप्लाई करके आया था ना 713, तो ये दोनों बराबर हो जाएगा। L H S equal to R H S, left hand side right hand side equal हो गया, प्रूव्ड। ये हो गया इसका आंसर। बाकी क्वेश्चंस को आप सॉल्व कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। Using prime factorization find the HCF and LCM of जो नंबर दिया हुआ, इसमें भी हम कोई दो बना देंगे। चलिए हम इसमें 3 और 4 को बनाते हैं, बाकी आपके लिए वर्क रहेगा, ठीक है। एचसीएफ और एलसीएम निकालना, वेरिफिकेशन इसमें नहीं करना है। चलिए इसको सॉल्व करते हैं। पहले प्राइम फैक्टराइजेशन करते हैं। जैसे 17 हो गया तो 17 वन जो 17 होगा, 23 ये भी प्राइम नंबर है तो ये भी 1 ही हो जाएगा, 29 भी प्राइम नंबर हो गया तो ये हो गया 29 को 1 बार, ठीक है। यानी कि 17 इक्वल टू क्या लिख सकते हैं हम लोग, 1 इंटू 17, 23 इक्वल टू लिखेंगे 1 इंटू ट्वेंटी थ्री और 29 इक्वल टू हो जाएगा 1 इंटू ट्वेंटी नाइन, ओके। तो एचसीएफ निकालना है तो एचसीएफ निकालेंगे, जो दोनों तीनों में कॉमन है वही होगा इसका आंसर 1। एलसीएम बहुत ही इजी क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा। 17 23 29, 17 23 29, सबको मल्टीप्लाई कर देंगे, आंसर तक हम लोग पहुंच जाएंगे। 1 1 3 3 9, ये हो गया इसका आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। चलिए इसका प्राइम फैक्टराइजेशन करते हैं। 24 है तो 24 को तोड़ेंगे, 36 को भी, और 40 को भी। तो हम लोग 24 को कैसे लिख सकते हैं, 1 इंटू टू का पावर कितना है, 1 2 3, 2 का पावर 3 इंटू 3, सिंगल है। 36 यहाँ भी 1 है और 2 का पावर 2 और 3 का पावर 2 और 36 का 40 है, 40 का 1 इंटू टू का पावर 3 इंटू 5। एचसीएफ निकालेंगे, 1 भी लिख सकते हैं, नहीं भी लिख सकते हैं, लेकिन देखिए 2 का पावर 2 सब में कॉमन है, 2 का पावर 2 इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें भी, इसमें 3 है, इसमें 2 है, इसमें 2, तो हम लोग 2 का पावर 2 ले लेंगे कॉमन में, 2 का पावर 2 और 3 का पावर इसमें है, इसमें है, तो हम लोग कॉमन इसमें नहीं ले सकते हैं। देखिए ध्यान से, इसमें रहता है तो हम लोग कॉमन लेंगे, ठीक है, तो ये इसमें नहीं होगा, यानी कि आंसर हो जाएगा इसका एचसीएफ 4। एलसीएम को निकालते हैं, एलसीएम इक्वल टू क्या हो जाएगा, जो सबसे बड़ा पावर है 2 का पावर 3 को कॉमन है, ये बड़ा पावर है उसको ले सकते हैं, 3 का पावर 2 इंटू 5 मल्टीप्लाई करेंगे, टू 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 या फोर, फोर टू या एट, एट हो गया, यहाँ नाइन हो गया और यहाँ 5, इसको मल्टीप्लाई करेंगे, एट फाइव या फोर्टी, फोर्टी को 9 से मल्टीप्लाई करें, 3 6 0 हो जाएगा इसका आंसर। देखिए बाकी क्वेश्चंस को आप सॉल्व कर लीजिएगा, किस टाइप का प्रॉब्लम होगा तो आप कमेंट कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन को देखिए, find the least number which should be added to 2497 so that the sum is exactly divisible by 5 6 4 and 3। तो पहले इसका एलसीएम निकाल देंगे, LCM of 5 6 4 and 3, 5 6 4 3। LCM 2 का टेबल से कटेगा, 2 यहाँ पर 3, यहाँ 2, यहाँ 3, फिर 3 से कटेगा, फिर 5 1 2 1। एलसीएम इक्वल टू क्या हो जाएगा इसका, 2 into three into five into two, ten और सिक्स, सिक्सटी हो गया इसका एलसीएम। अब हम लोग क्या करेंगे, 60 को बाहर रखेंगे, इसको अंदर रख के डिवाइड करेंगे, नीचे में लिखेंगे, यहाँ हम लिख दे रहे हैं 60 2 4 9 7, 2 4 9 7, सिक्स फोर या ट्वेंटी फोर, नाइन हो गया, कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पर सेवन वन बार में देंगे सिक्सटी थर्टी सेवन, ठीक है। अब क्या कीजिएगा, सिक्सटी में थर्टी सेवन घटा देंगे, therefore the number, therefore the number, इसको दो टाइप से बना सकते हैं, कैसे, तो आप क्या कीजिएगा, 41 को एक बढ़ा के 42 को 60 से मल्टीप्लाई करके फिर उसे घटा दीजिएगा, या फिर इसमें घटाते हैं 60 माइनस थर्टी सेवन, sixty minus thirty seven minus thirty seven आ जाएगा आंसर थ्री टू, ट्वेंटी थ्री हो गया इसका आंसर। इस टाइप से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। एक और भी प्रोसेस है जो 41 जो बोल रहे हैं बार बार, 41 को एक बढ़ा देंगे 42 हो जाएगा, 42 को 60 से मल्टीप्लाई करके जो आएगा उसको फिर इससे घटाएंगे, ऐसा ही बन सकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन को देखिए, find the smallest number which when divided by 28 and 32 leaves remainder 8 and 12। तो पहले क्या होगा, जैसे ये दोनों को घटा देते हैं, ठीक है, 28 और 8, इसमें इसको और इसमें इसको, इस टाइप का क्वेश्चन आएगा तो घटा देंगे पहले। तो 32 में 12 घटाएंगे, इसमें आ जाएगा 20 और इसमें भी 20 आएगा। तो हम लोग इस दोनों का क्या करेंगे, एलसीएम निकाल लेंगे, दोनों का जो एलसीएम आएगा उसमें हम लोग 20 घटा देंगे तो आंसर तक पहुंच जाएंगे, ठीक है। ध्यान दीजिए, पहले ये दोनों घटा देंगे फिर एलसीएम निकाल लेंगे। एलसीएम ऑफ 28 एंड 32, देखिए एलसीएम निकाल लेते हैं, 28 32, एलसीएम इक्वल क्या हो जाएगा, two into two seven into eight, seven into eight multiply करेंगे, टू टू जा फोर, फोर सेवन जा ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट को एट से मल्टीप्लाई कर देंगे, ट्वेंटी एट को एट से मल्टीप्लाई करते हैं, two hundred twenty four, two hundred twenty four. अब हम लोगों का क्या है, therefore the number, therefore the smallest number, therefore the smallest number जो पूछ रहा है क्वेश्चन में, इक्वल टू क्या होगा, 224 में 20 घटा देंगे, ये वाला जो 20 आया था इसको घटाएंगे, ठीक है, 204 हो गया आंसर, ये हो गया इसका आंसर। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन को देखिए, find the simplest form of, तो सिंपलेस्ट फॉर्म निकालने के लिए क्या करना है, इस दोनों में जो है काटना है सेम नंबर से, ठीक है। तो पहले क्या करेंगे, जैसे पहला नंबर क्वेश्चन है 69/92, दोनों का हम लोग को करना क्या है, एचसीएफ निकाल लेंगे, एचसीएफ निकालेंगे, जो एचसीएफ निकलेगा उसी से हम लोग डिवाइड करेंगे, सबका ऐसे ही करेंगे, ठीक है। तो मैं 1 बना रहा हूँ अभी, उसके बाद 3 बना दूंगा, बाकी आपको बनाना है, ठीक है। तो 69 बाई 92 का एचसीएफ निकालेंगे पहले, 69 92, 1 बार में होगा 69 23 69, 3 बार में आ जाएगा ये 69, यानी कि एचसीएफ क्या हो गया, एचसीएफ इक्वल टू क्या हो जाएगा 23, 23। तो हम लोगों को क्या करना है, 69 बाई 92 को 23 से डिवाइड कर देना है, कितना से, 23 से। तो ये आ जाएगा 3 और ये आ जाएगा 4, यानी कि 3 बाई 4 हो गया आंसर। पहले एचसीएफ निकालेंगे, उसी नंबर से डिवाइड करेंगे। चलिए नेक्स्ट को बनाते हैं। देखिए इसमें भी पहले एचसीएफ निकालते हैं, 1095, जो छोटा है उसको बाहर, इसको अंदर लिखें, 1 बार में देंगे 1095, 73 आ गया, 1095 ये 1 टाइम में होगा 73 और ये 5 है, तो 73 को 5 से मल्टीप्लाई करते हैं, यानी कि ये आ गया 5 बार में 365। ये कंप्लीट जो है कट जा रहा है 73, तो एचसीएफ क्या हो जाएगा, HCF equal to 73, HCF equal to 73। अब क्या करना है हम लोगों को, ऊपर नीचे 1095 73 से डिवाइड करना, 1095 और 1168 को 73 से डिवाइड करेंगे, इसको भी 73 से डिवाइड करेंगे, तो आंसर तक हम लोग पहुंच जाएंगे। तो पहले 1095 को 73 से डिवाइड करते हैं, यहाँ तो डिवाइड कर चुके हैं। देखिए 1095 को 73 से डिवाइड करेंगे तो 15 आएगा, ये कंफर्म है इधर से, लेकिन इसको डिवाइड करना पड़ेगा 1168 को, इसको डिवाइड करके देखिए वो आ जाएगा 16, ये हो गया इसका आंसर। बाकी क्वेश्चंस को आप बना लें, ऐसे पहले निकालेंगे फिर उसी से डिवाइड कर देंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए आज का अंतिम क्वेश्चन है ये, the HCF of two numbers is 18 and their product is 12960, find their LCM. क्या था, HCF into LCM equal to क्या था, product of the numbers, product of the numbers. HCF कितना है, HCF two number is 18, L and their L product है, ठीक है, एलसीएम नहीं है तो एलसीएम हम लोग को निकालना है ना, तो एलसीएम यहाँ लिख देते हैं सेम टू सेम। और प्रोडक्ट ऑफ द नंबर मतलब दोनों का नंबर का प्रोडक्ट क्या दिया हुआ है, 12960, 12960। एलसीएम इक्वल टू क्या हो जाएगा, One two nine six zero by eighteen. अब देखिए नाइन का टेबल से कट रहा है तो नाइन का टेबल से काटेंगे, नाइन टू जा एटीन और नाइन वन जा नाइन, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स जीरो, और ये टू का टेबल से काटेंगे, टू सेवन जा फोर्टीन, टू टू जा फोर और जीरो, सेवन टू जीरो। इसी के साथ आज का क्लास यहीं समाप्त होता है। तो ऐसी क्लासेस के लिए बने रहें, चैनल को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.